हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to magical hand. जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब फ्रेंड्स? आज हम इस ब्लाउज पीस के बचे हुए टुकड़े का रीयूज़ करेंगे। और ये मेरी सीज़र है बटरफ्लाई की, अगर आप चाहें तो अमेज़ोन पे मिलती है, तो ऐसी सीज़र मंगवा सकते हैं, बहुत ही अच्छी चलती है। ऐसी मैंने दो मंगवा के रखी है, छोटी और बड़ी। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो ब्लाउज पीस का छोटा सा टुकड़ा है उसमें से जितना ज़रूरत है उतना हम कट कर लेंगे। अब देखिए इसे हम क्विल्ट करके रेडी कर लेंगे। और आप सब पूछते हैं ना बैक साइड का जो ऑर्गेनाइज़र है वो मैंने बनाए नहीं है, रेडीमेड लिए हैं, लोकल मार्केट में भी मिलते हैं, मीशो में भी ऑनलाइन मिलते हैं, तो आप वहाँ से ले सकती हैं। अब देखिए ये जो पार्ट है हमारा रेडी हो चुका है, फोर फिंगर की जगह छोड़ के हमने इसे कट करा है। अब यहाँ हम एक जिप अटैच करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हम नाप लेंगे और कट कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर जिप को उल्टा रख के सीधी सिलाई कर देंगे। कुछ इस तरीके से सिलाई करने के बाद आप टॉप की स्टिच लगा दें। टॉप की स्टिच लगाने के बाद जो ऊपर का पार्ट हमने कट करा था उसे इस तरीके से सिलाई कर लें और फिर से टॉप की स्टिच लगा दें इस तरीके से। और जिप के अंदर रनर डाल दीजिए और ऐसा छोटा सा पार्ट कट करें जिसका नाप है 7.5 बाय 5 इंचज़ का, जिसे ऊपर से हमने राउंड शेप दिया है। अब इसे भी हम ऐसे ही कट करेंगे और यहाँ जिप अटैच कर लेंगे सेम तरीके से, जैसे हमने बड़े पार्ट में लगाया था वैसे ही हम इसे भी अटैच कर लेंगे। उसके बाद फिर से टॉप की स्टिच लगा देंगे और यहाँ ये छोटा सा पार्ट है जो ऊपर से कट किया था उसे लगाएंगे और टॉप की स्टिच करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और ये जो ब्लाउज पीस बचा हुआ है वो मैंने मीशो में से मंगवाया था, आप चाहें तो वहीं से मंगवा सकती हैं। अब जिप लगा ली है, अब ये राउंड है उसका नाप लेके आपको जिप कट करनी है। पूरे राउंड में आपको इसे अटैच कर लेना है इस तरीके से, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। अब हम यहाँ टॉप की स्टिच लगा देंगे इस तरीके से। देखिए तो किसी किसी को ऐसी देखिए प्रॉब्लम होती है, उसे कवर सिलाई कैसे करनी है वो बताते हैं। सबसे पहले जो पार्ट है उसी के नाप से हमने नॉन वन का पार्ट लिया है, क्योंकि सबसे पहले हमने मेन पार्ट कट करके जिप लगाई थी, उसके बैक साइड में हमें लगाना होता है। उसे लगाने के बाद एक स्ट्रिप ले लें और यहाँ कवर सिलाई कर लें। तो अगर आपको सुई में धागा बार बार टूट जाता है तो आप टॉप की स्टिच करे बिना इस तरीके से रफ पेजेस पे कवर सिलाई भी कर सकती हैं।
अब कवर सिलाई करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो मेन पार्ट है उसके ऊपर आपको ऐसे सेंटर में रखना है। सेंटर में नॉचिस लगाएं और इस तरीके से पूरे राउंड में सिलाई करनी है। देखिए मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ कैसे करना है। जो सेंटर में नॉचिस है वहीं से आपको सिलाई करना स्टार्ट करना है। प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और देखिए यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हमारा टोटल पॉकेट बनकर रेडी हो चुके हैं। दो आप देख सकती हैं। ट्वेंटी बाय वन इंच का यह बॉर्डर है, उसे लिया है और बेल्ट ले लिए हैं हमने। सॉरी, ट्वेंटी बाय वन इंच के बेल्ट हैं और twenty five by six inches का बॉर्डर है। अब ये जो हमने बैक साइड में जिप लगाई थी उसके नाप से ही आपको नॉन वन का पार्ट कट करना है और इस तरीके से अटैच कर लेना है। एक साइड हमने पॉकेट लगाए हैं और दूसरी साइड का जो पार्ट है उसमें एक जिप लगाई है और एक्स्ट्रा जो भी फैब्रिक था उसे हमने कट करा है। अब हम बॉर्डर लेंगे। बॉर्डर को इस तरीके से सेंटर में नॉचिस लगाएं, मेन पार्ट में भी नॉचिस लगाएं, दोनों को मिलाते हुए आपको सिलाई कर देनी है। अब दूसरा जो पार्ट है उसे लगा दीजिए, उसमें भी हमने सेंटर में नॉचिस लगाया है, बॉर्डर में भी नॉचिस लगाया है, उसे भी हम सिलाई कर देंगे कुछ इस तरीके से। देखिए अभी तक तो हमारे थ्री पॉकेट बनकर रेडी हो चुके हैं। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरीके से फोल्ड करके चौक से मार्किंग करेंगे। चौक से मार्किंग करने के बाद एक ऊपर के राउंड का एक नाप लेके एक और बॉर्डर कट करेंगे फिफ्टीन बाय फाइव इंचज़ का, उसे सेंटर से कट करेंगे। उसके बाद यहाँ फिफ्टीन इंचज़ की जिप लेंगे और इसे अटैच करेंगे। अब हम दूसरा पार्ट लेंगे, उसे सीधी सिलाई करेंगे। और फिर जिप के अंदर रनर ऐड करेंगे। अब ये जो बॉर्डर है उसके साथ इसे जोड़ देंगे। होप करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। अब हमने दोनों साइड बॉर्डर को अटैच कर लिया। अब करेंगे स्ट्रिप कट करके कवर सिलाई।
दोनों साइड से रफ पेजेस को कवर करते हुए आपको सिलाई लगानी है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरीके से यहाँ से कॉर्नर से पकड़ते हुए पूरे राउंड में सिलाई करेंगे। अब इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी हम अटैच करेंगे पूरे राउंड में। और आप सब कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं कमेंट में बताना, और वीडियो पसंद आया है तो रेड हार्ट बता कर देना। और इसी तरीके का बड़ा बैग सीखना है तो देखिए मैंने स्क्रीन पे फ़ोटो दिया है, ऐसा आप बना सकती हैं। पर्दे का रीयूज़ है। अब हमने स्ट्रिप ली है, रफ पेजेस पे कवर सिलाई करते हुए पूरा राउंड में फिनिश किया। अब हम इसे सीधा करेंगे। अब देख सकती हैं इसमें टोटल फोर पॉकेट है और कितनी बड़ी साइज़ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी से पॉकेट लगे हुए हैं। छोटी मोटी चीज़ें आप वहाँ पे रख सकती हैं और यहाँ पे मोबाइल वगैरह रख सकती हैं, कपड़े वगैरह यहाँ पे रख सकती हैं। होप करती हूँ आपको आइडिया पसंद आया होगा आज का। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा।